सो हाय एवरीवन, फिर से आप सभी का स्वागत है कोई नए वीडियो में। तो दोस्तों अभी टाइम पे लोको एप्लीकेशन में बहुत बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है। कुछ लोगों को मेरे पास कमेंट आ रहा है कि हमारे लोको एप्लीकेशन में नहीं अमेज़न का गिफ्ट कार्ड दिख रहा है, नहीं फ्लिपकार्ट का गिफ्ट कार्ड दिख रहा है, नहीं यूसी दिख रहा है, नहीं कोई दूसरा कूपन हमें जो है वहाँ पर शो रहा है। पहले लोको एप्लीकेशन में क्या होता था कि जो कूपन होता था वो टाइमिंग के हिसाब से जो है अवेलेबल हो जाता था, जैसे कि हर तीन घंटे में आपको कुछ ना कुछ कूपन देखने को मिलता, चाहे वो अमेज़न का हो, चाहे फ्लिपकार्ट का हो, चाहे यूसी हो, चाहे आपके रिडीम कोड हो, जो भी कूपन हो वो जो टाइमिंग के साथ अवेलेबल हो जाता था। लेकिन दोस्तों अभी टाइम पे लोको एप्लीकेशन में आपको कोई भी कूपन देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम जो इसी टॉपिक के रिलेटेड बात करेंगे कि क्यों लोको एप्लीकेशन में कोई कूपन शो नहीं हो रहा है, क्या प्रॉब्लम्स हो गया है, इस प्रॉब्लम को कैसे आपको सॉल्व करना है, मतलब लोको एप्लीकेशन में कैसे आपको कूपन लाना है, सभी चीज़ों के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो वीडियो को पूरी लास्ट तक देखना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस लोको एप्लीकेशन में जो भी आपको प्रॉब्लम्स हो रहे हैं ना वो दो कारणों की वजह से हो रहा है। पहला जो कारण है वो टेक्निकल एरर। अब देखिए इस टेक्निकल एरर के अंदर बहुत सारा चीज़ आता है, जैसे कि लोको एप्लीकेशन में कोई अपडेट हो रहा है, उसमें कुछ नया फीचर ऐड किया जा रहा है, या तो फिर लोको एप्लीकेशन में कुछ ना कुछ ऐसा काम हो रहा है जिसके कारण उसमें जो है कुछ टेक्निकल एरर आ रहा है और उस टेक्निकल एरर के कारण आपको कुछ भी कूपन शो नहीं हो रहा है, मतलब जो है लोको एप्लीकेशन आपको कोई भी कूपन अवेलेबल नहीं करा रहा है। अब दूसरा जो कारण है वो कारण है आपके जो है लोको एप्लीकेशन खुद से ये कर रहा है। अब लोको एप्लीकेशन को यहाँ पर कोई भी बेनिफिट नहीं मिल रहा होगा, तो उसी कारण से लोको एप्लीकेशन आपके जितने भी जो कूपन्स है उसे हाइड कर दिया है। अब ये कब तक हाइड करेगा, क्या करेगा, ये मुझे नहीं पता है, लेकिन हाँ यदि आप चाहो तो आप जो है लोको एप्लीकेशन से कांटेक्ट करके आप इसका हल निकाल सकते हो। उनसे आप जान सकते हो कि लोको एप्लीकेशन में ऐसा क्या प्रॉब्लम्स हो रहा है जिसके कारण लोको एप्लीकेशन कोई भी कूपन को शो नहीं कर रहा है। अब देखिए यहाँ पर लोको एप्लीकेशन में इन दोनों को छोड़कर, मतलब इन दोनों कारणों को छोड़कर और कोई ऐसा रीज़न नहीं है जिससे लोको एप्लीकेशन में कोई प्रॉब्लम्स हो। लोको एप्लीकेशन में यदि टेक्निकल कुछ एरर आ रहा है, उसमें कुछ अपडेट हो रहा है या नया फीचर उसमें लॉन्च कर रहा है, तब तो सही है, वो जो कुछ दिन बाद सही हो जाएगा। यदि लोको एप्लीकेशन अपने आप से ही कूपन को रिमूव कर रहा है, उसको हाइड कर रहा है, तब यहाँ पर जो है आपको बहुत बड़ा प्रॉब्लम्स हो सकता है। अब ऐसे में आपको क्या करना है, तो देखो और सबसे पहले आपको लोको एप्लीकेशन को कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। आप जो प्ले स्टोर पे जाके उनके डेवलपर का जो भी ईमेल आईडी होगा उससे आप ईमेल कर सकते हो। मतलब जो लोको एप्लीकेशन में जितने भी कॉन्टैक्ट जो है दिया गया है उससे आप कॉन्टैक्ट करके उसके बारे में आप जान सकते हो कि लोको एप्लीकेशन में ऐसा क्या प्रॉब्लम्स हो रहा है जिसके कारण कोई भी कूपन शो नहीं हो रहा है। अब देखिए यार यहाँ पर मैं तो आपको नहीं बता सकता कि लोको एप्लीकेशन ये जो गलती कर रहा है ये खुद से कर रहा है या फिर इसमें टेक्निकल एरर हो रहा है। मैं यहाँ पर आपको दो ही कारण बता सकता हूँ, जो मैंने अभी आपको बताया वही कारण हो सकता है। यदि आपको लगता है कि टेक्निकल एरर है तो आपको थोड़ी देर वेट कर लेना चाहिए। यदि आपको लगता है कि ये जो प्रॉब्लम्स हो रहा है ना उसे लोको एप्लीकेशन खुद से क्रिएट कर रहा है, तब के सिचुएशन में आपको लोको एप्लीकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा कांटेक्ट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा उनको पास रिव्यू भेजना है, चाहे आप ईमेल के जरिए दो, चाहे आप जो प्ले स्टोर के जरिए दो या जो डिस्कॉर्ड के जरिए, किसी भी जरिए दो, आपको अपना रिव्यू देना है और यही आपके लिए बेनिफिट होने वाला है। जितना ज़्यादा आप कॉन्टैक्ट करोगे उतना ही ज़्यादा आपको जो है इन्फॉर्मेशन मिलेगा, उतना ही ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा। सो गाइस, आज की वीडियो में बस आप लोगों को यही इन्फॉर्मेशन देना था, यही अपडेट आप सभी लोगों को देना था और उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो पे जो भी मैंने आपको जानकारी दी है, जो भी आपको नॉलेज दिया है, वो सभी आपको समझ में आ गया होगा। तो यार अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही साथ बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए हेल्पफुल वीडियो इस चैनल पे लाता रहता हूँ और आगे भी आपको इसी प्रकार की हेल्पफुल वीडियो इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो इसी साथ चले मिलते हैं एक और नए वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।